Friends, here you watching english with zeenat. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टेड video लेकर आई हूँ। इसके मैंने पांच पांच करा दिए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप मेरी उन फाइव video को देख सकते हैं। ये सिक्स पार्ट है। हिंदी बारहखड़ी english में लिखना सीखे, व्यंजन कॉन्सोनेंट। जो मैंने पांच पार्ट कराए थे वो मैंने ये लिख दिए हैं। आ, ई, का, खा, गा, अस, हा, ज्ञा, ज्ञा तक मैंने करवा दिए हैं। ये मेरा लास्ट पार्ट है। ला, ला को english में कहते हैं एल, एल। ला, ला के आगे जब डंडा लग जाता है तो ला, इसे प्रोनाउंस किया जाता है english में एल और ए, ला। ली, ली पर छोटी की मात्रा है, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है एल और आई, ली। ली, ली पर ये बड़ी ई की मात्रा है, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है एल डबल ई, ली। लू, लू पर छोटू की मात्रा है ये, लू, इसे प्रोनाउंस किया जाता है english में एल और यू, लू। ये ला, ला पर बड़े ऊ की मात्रा है ये, लू, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है एल डबल ओ, लू। ले, ये एक ही मात्रा है ले के ऊपर, इसे प्रोनाउंस किया जाता है english में एल और ई, ले। ले, ले पर डबल ए की मात्रा है ये, ले, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है एल ए और आई, ले। लो, ये ला पर ओ की मात्रा है, लो, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है एल और ओ, लो। लाओ, लाओ को english में प्रोनाउंस किया जाता है एल ए यू, ये डबल ओ की मात्रा है ला पर, लो। लम, लम को लम भी कहते हैं और लेन, लेन भी कहते हैं। ये बिंदी ना भी पढ़ा जाता है, माँ भी प्रोनाउंस किया जाता है L A M, L A N, lump और लेन। वा, वा को english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू से, ओनली डब्लू। वा, वा के जब आगे डंडा लग जाता है तो english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू और ए, वा, वा। वी, वा पर छोटी की मात्रा है वी, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू और आई, वी। वी, ये बड़ी की मात्रा है वी, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है W double E, V, V. वो, ये छोटे की मात्रा है वहाँ पर वो, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू और यू, वो, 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 वहाँ पर बड़े ओ की मात्रा वो, english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू डबल ओ, वो, वो। वे, वे पर ए की मात्रा वे, इसे प्रोनाउंस किया जाता है english में डब्लू और ई, वी, वी पढ़ा जाता है वे, इसे वे भी पढ़ सकते हो, वी भी। वे, वे पर डबल ए की मात्रा है ये, वे, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू ए आई, वे।
वो, वा, वा पर ओ की मात्रा है वो, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू और ओ, वो। वाओ, वाओ पर डबल ओ की मात्रा है, इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है डब्लू ए और यू, वो। वाम, वाम को वाम भी कह सकते हैं और वैन भी, इसे दो तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, डब्लू ए एम और डब्लू ए एन, वाम और वैन, वाम और वैन। शाह, शाह को english में प्रोनाउंस किया जाता है ओनली से, एस और एच से, श, श, शाह। जब शाह के आगे एक डंडा लग जाता है तो इसे english में प्रोनाउंस किया जाता है एस एच ए, श, श। She, she, she को english में प्रोनाउंस किया जाता है S H I, she, she, she. She को english में प्रोनाउंस किया जाता है S H double E, she, she. Shu, shu को english में प्रोनाउंस किया जाता है S H U, shu, shu, shu. Shu को english में प्रोनाउंस किया जाता है S H double O, shu, shu. शे, शे को english में प्रोनाउंस किया जाता है S H E, she. She भी कह सकते हैं इसे, शे, शे भी पढ़ा जाता है, शी और शे। शे, शे को english में प्रोनाउंस किया जाता है एस एच ए आई, शे, शे। शो, शो को english में प्रोनाउंस किया जाता है S H O, show, show. शौ, शौ को english में प्रोनाउंस किया जाता है एस एच ए यू, शौ, शौ, शौ। शन, इसे सन भी पढ़ा जाता है और शम भी पढ़ा जाता है। इसे english में प्रोनाउंस करेंगे एस एच ए एम शम, एस एच ए एन शन, शम और शन। शाह, शाह से शिशकोण वाला शाह है, इसे english में प्रोनाउंस करेंगे एस एच ए एस एच श। शाह, इसे english में प्रोनाउंस करते हैं शाह को एस एच ए शाह, शाह। She, she को english में प्रोनाउंस करेंगे S H I, she, she, she. Shah को english में प्रोनाउंस करेंगे S H double E, she, she. Shu, S H U, shu, shu, shu.
शू, शू को english में प्रोनाउंस करेंगे S H double O, शू, शू। शे, एस एच ई, शे, शे। Show, show, S H O, show, show. शौ, शौ, ये ओ की मात्रा है, शौ। शौ को english में प्रोनाउंस करेंगे एस एच ए यू, शौ। स, सा, सा को english में प्रोनाउंस करेंगे ओनली एस से, स। शा, बड़े सा को english में प्रोनाउंस करेंगे एस और ए से, स, सा। सी, एस आई, सी, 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 सी। सी को english में प्रोनाउंस करेंगे एस डबल ई सी, जब डबल ई की डबल बड़ी ई की मात्रा लगती है सी। सु, छोटे ओ की जब मात्रा लगती है सा पर तो उसे प्रोनाउंस करेंगे एस और यू, सु, सु। सा, जब सा पर डबल ओ की मात्रा लगेगी तो उसे सु पढ़ेंगे और english में इसे प्रोनाउंस करेंगे एस डबल ओ, सु। से, से, से को english में प्रोनाउंस करेंगे एस और ई से, से। से, से पर जब डबल ए की मात्रा लगती है से, english में प्रोनाउंस करेंगे इसे एस ए आई, से। सो, एस ओ, सो, सो। सौ, सौ को english में प्रोनाउंस करेंगे एस ए यू, सौ, एस ए यू, सौ। साम, साम को सम भी पढ़ते हैं और सान भी पढ़ते हैं, S A A M, S A A N, साम और सैन। ना भी पढ़ा जाता है और माँ भी पढ़ा जाता है। ह, ओनली हा को प्रोनाउंस करेंगे एच से, ह, ह, हा। जब हा के आगे आगे मात्रा लग जाती है हा, तो उसे प्रोनाउंस करेंगे एच और ए से, हा। ही, ही को भी प्रोनाउंस करेंगे एच और आई, ही, ही, ही। ही को प्रोनाउंस करेंगे एच डबल ई से, ही, ही। हु, हा पर ऊ की मात्रा आई, हु, हु को प्रोनाउंस करेंगे एच और यू से, हु, हु। ये बड़े ऊ की मात्रा है हा पर, इसे प्रोनाउंस करेंगे H double O, who, H double O, who, who. हे, एच ई, हे, एच और ई, हे, हे।
हे, एच ए और आई, हे, एच ए आई, हे। हो, एच और ओ, हो, एच और ओ, हो, हो। How, how पर ये डबल ओ की मात्रा है, हाउ, इसे english में प्रोनाउंस करेंगे H A you, how, how. हम, हम को हन भी कहते हैं, हैन भी कहते हैं और हम भी कहते हैं। इसे प्रोनाउंस कैसे करेंगे? H A M, H A N, हम और हैन। शाह, के एस एच, शाह, इसे के इसमें साइलेंट होता है, शाह पढ़ा जाएगा ये शाह। जब आखिर डंडा लग जाता है तो शाह, के एस एच ए, शाह, इसमें साइलेंट है के, शाह। She, K S H I, she, she, K S H I, she. She, K S H double E, she, जब बड़ी की मात्रा लगती है तो डबल ई आता है, K S H double E, she. Shu, shu, K S H U, shu, जब छोटी की मात्रा लगती है तो यू लगता है, के एस एच यू, शू। शाह पर जब डबल बड़े ओ की मात्रा आती है तो डबल ओ लगता है, के एस एच डबल ओ, शू, शू। शे, शे, शे कैसे लिखा जाता है? एस एच ई, शे, के एस एच ई, she, शे, के एस एच ए आई, शे, शे, शे। शाओ, शाओ को english में प्रोनाउंस किया जाता है के एस एच ओ, शो, शो, शो। शाओ को english में प्रोनाउंस किया जाता है के एस एच ए यू, शो, के एस एच ए यू, शो। शाम, शाम को प्रोनाउंस किया जाता है के एस एच ए एम, के एस एच ए एन, शाम और शान, शाम और शान। ग्या, ग्या को english में प्रोनाउंस किया जाता है जी और वाई से, ग्या, ग्या। जब ग्या के आगे आ की मात्रा लग जाती है तो उसे प्रोनाउंस किया जाता है जी वाई ए, ग्या, ग्या। गी, गी, गी को प्रोनाउंस किया जाता है english में जी वाई डबल ई, जब बड़ी ई की मात्रा लगती है तो डबल ई आता है, गी। ग्यो, जी वाई ओ, ग्यो, जब ओ की मात्रा लगती है तो ओ पढ़ा जाता है, ग्यो, ग्यो। ग्याम, ग्याम को क्या पढ़ा जाता है, एक प्रोनाउंस किया जाता है english में जी वाई ए एम, ग्याम, ग्याम, जब बिंदी लगी हुई होती है। Thank you for watching. अगर मेरी video आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली video सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you for.